तो ये उसकी तरफ से है कि एक इंसान को कोई इंसान छोड़ के जा चुका है और बहुत दिनों बाद वो सामने दिखा है। तो है कि आज तुम मेरी गली के सामने आए, तो आज तुम मेरी गली के सामने आए और वो सारी यादें जो तकिए तले छुपा के रख दी थी मैंने, मानो ताज़ा सी हो गई। तो यूं तो वो वक्त कुछ और था और अब हकीकत कुछ और। तुम कोई और थे और हम कोई और।
क्या बात है, बहुत बढ़िया,
पर चलो, पर चलो गैरों की ही तरह सही तुम मिलने तो आए। और मैं पुरानी यादों में लंबी कतार में कहीं खो गई। उसके साथ ही मुझे वो आखिरी शाम भी याद आई जो हमने साथ गुजारी थी, जब चाय की दो प्याली थी, जब चाय की दो प्याली थी और हमारे बीच जो था ना वो सिर्फ एक खामोशी थी। तुमने कुछ कहा भी नहीं था, तो तुमने कुछ कहा भी नहीं था, पर मैंने जो सुना वो तुम्हारी बेचैनी थी। तुम्हारी नजरें, वो कांपते हुए हाथ, मानो मुझसे ये कह रहे थे कि ये जो मुलाकात है ना वो आखिरी थी। पर अगर मैं पूछ लेती तुमसे, पर मैं अगर ये बात पूछ लेती तुमसे तो मेरी उम्मीद टूट जाती। इतनी हिम्मत मुझ में कहाँ थी। और ये मन में विश्वास था कि तू मुझसे दूर जाए, कि तू मुझसे दूर जाए, इसकी इजाजत मैंने तुझे कहाँ दी थी।
बहुत बढ़िया।
तो तुम चले गए, तो तुम चले गए और मैं तुम्हारे पलटने का इंतजार करती रह गई। बरसों तक भरोसा टूटा नहीं मेरा, बरसों तक भरोसा टूटा नहीं मेरा, और तू मेरा है और तू लौटेगा, मैं सबसे ये कह गई। शायद जैसे कि मैं जानती थी, और एक जो खत तूने उस आखिरी मुलाकात में मुझे दिया था, शायद मैं जानती थी कि क्या मजबूरी लिखी है तूने। उस खत को आज तक खोला नहीं जो तूने मुझे आखिरी मुलाकात में दिया था। अगर ऐसा लगता है मुझे कि मैं उस खत को खोल लूंगी तो मेरी उम्मीद टूट जाएगी, और जिससे इतनी टूट कर मोहब्बत की है वो मेरी नज़रों से गिर जाएगा। तो कैसी हो, तो कैसी हो, उसके इस सवाल ने मेरे ख्वाबों की नींद तोड़ दी। मैं कुछ कहती उससे कि वक्त नहीं है, उसने बता दिया। मैं कुछ कहती उससे कि वक्त नहीं है, उसने मुझे ये बता दिया, बेटा रोता होगा मेरा, साथ में एक फोटो भी दिखा दिया।
तो इस वाक्य के बाद उस खत में क्या लिखा था, उस खत में क्या लिखा था, बिना पढ़े मैं सब कुछ समझ गई। तो आज तुम मेरी गली में क्यों आए? मेरी उम्मीद फिर से टूट गई और सारी यादें फिर से ताज़ा हो गई। Thank you so much. तो दूसरी जो मैं बोलने जा रही हूँ कि कल की हसीन बारिश के बाद, कल की हसीन बारिश के बाद ये सड़कें मानो बाहें फैलाकर खड़ी थीं। इस मिट्टी की सोंधी खुशबू एक नई ताजगी बिखेर रही थी। मौसम भी सुहाना था और बहुत रंगीन था। तो मेरी नजरें अचानक से उस जगह पर रुकी जहां पर हर रोज रुकती थी, जिन नजरों की चमक हर रोज मुझे जीने का हौसला दिया करती थी। तो हर रोज हमारे सिग्नल पर थर्टी सेकेंड, तीस सेकेंड की मुलाकात हुआ करती थी, लेकिन ऐसा लगता था कि उन तीस सेकेंड में मानो वो पूरे दिन का हिसाब मांग लिया करती थी। और आखिर में उसका ये कहना कि कल फिर मिलेंगे दीदी, मानो मेरी दिनचर्या का हिस्सा सा था। पर ना जाने क्यों, पर न जाने क्यों उन नज़रों में आज थोड़ी सी मायूसी और खामोशी थी, जिसे देखकर मैं बहुत सी हैरान थी, बहुत क्या बहुत ज़्यादा हैरान थी। तो आज वो थर्टी सेकेंड का दायरा टूट सा गया था, में जो सब मेरे सवालों का पिटारा हाथों से छूट सा गया था। तो उसके नन्हे होंठ, तो उसके नन्हे होंठ अपना दर्द बयां कर रहे थे, उसके मिट्टी के खिलौने आज मिट्टी में मिल रहे थे।
क्या बात है, बहुत बढ़िया।
तो वो जिन खिलौनों को खरीद कर नहीं बल्कि बेच कर खुश हुआ करती थी, कल रात की तेज बारिश उन्हें अपने साथ बहा कर ले गई। तो जो खिलौने, तो जो खिलौने हमारी बातों का जरिया हुआ करते थे कि जैसे तुम्हारे गुड्डे की गुड़िया कहाँ है या फिर इस गुड्डे की नाक टेढ़ी क्यों बनाई है, मानो इन बातों का सिलसिला थोड़ा थम सा गया था, मानो उसके हाथ से आज सब कुछ निकल सा गया था। मैंने उससे पूछा और तुम्हारा स्कूल? मैंने उससे पूछा कि तुम्हारा स्कूल? तो उसने बोला कि पापा ने किताबों के पैसों से नए खिलौने बनाने का सामान खरीद लिया है और मेरा स्कूल कुछ दिन के लिए बंद कर दिया है। मैं शांत चुपचाप खड़ी थी, बस उसे एक टक देखी जा रही थी। मैं शांत चुपचाप खड़ी थी, बस उसे एक टक देखी जा रही थी कि अचानक से उसकी होठों में दबी हुई मुस्कान सी दिखी।
वो बोली, दीदी तुम देखना, दीदी तुम देखना कि इस बार और सुंदर सुंदर खिलौने बनाएंगे और जब पास में पैसे आएंगे ना तो नई किताबें भी खरीदेंगे और तब तुम मुझे सामने वाले पार्क में बैठकर पढ़ाओगी ना। मैंने ये सोचा कि जो बारिश मेरे लिए इतनी सुहानी और इतनी अच्छी थी वो किसी के लिए इतनी दर्दनाक भी हो सकती है। मैं इस सवाल की इस अपने सोच में ही थी कि उसके इस उम्मीद भरे सवाल ने एक और सवाल मन में कौंध गया कि जिन तकलीफों की हम बात करते हैं और हार जाते हैं, क्या सच में हार जाना चाहिए? तो उसके इस उम्मीद भरे सवाल ने मुझे उलझन में डाल दिया और मैं इससे सिर्फ इतना ही कह सकी, ज़रूर गुड़िया। शुक्रिया। Thank you.